दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि मां की पेट में एक महीने से लेकर नौ महीने तक बच्चा कैसे बढ़ता या बनता है। दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो चलिए जानते हैं। एक महीने की गर्भ अवस्था। दोस्तों, पहले महीने में आपका शिशु एक भ्रूण अवस्था में होगा, जिसमें सेल की दो परतें होती हैं। इन्हीं सेल में से शिशु के सभी अंग और शरीर के हिस्से विकसित होते हैं। दो महीने की गर्भ अवस्था। दूसरे महीने में आपका शिशु का माप अब करीब एक राजमा के समान हो जाता है और अब वह लगातार हिल डुल सकता है। उसकी उंगलियां स्पष्ट मगर हल्की सी एक दूसरे से जुड़ी हुई होती हैं। चार महीने की गर्भ अवस्था। चौथे महीने में आपका शिशु अब करीब तेरह सेमी यानी 5.5 इंच लंबा हो जाता है और उसका वजन 140 ग्राम हो जाता है। उसकी हड्डियों का ढांचा अब रबड़ जैसी लचीली व नरम हड्डियों से कठोर होता जाता है। पाँच महीने की गर्भ अवस्था। पाँचवें महीने में अब शिशु की भौहें और पलकें बन चुकी होती हैं। अगर शिशु की टांगों को सीधा करके देखा जाए तो आपका शिशु अब सत्ताईस सेमी यानी 10.5 इंच से अधिक लंबा हो गया होगा। सात महीने की गर्भावस्था। सातवें महीने में आपका शिशु 40 सेमी यानी 15 इंच से भी अधिक लंबा हो गया होगा। वह अपनी आंखें खोल व बंद कर सकता है और शायद अपने आसपास की चीज़ों को देख सकता है। आठ महीने की गर्भावस्था। अब आपके शिशु का वजन 2.1 किलोग्राम हो गया होगा। उसकी चर्बी की परतें उसके शरीर को भरा भरा बना रही हैं, जिससे वह गोल मटोल हो रहा है। उसके फेफड़े भी अब अच्छी तरह से विकसित हो चुके होंगे। नौ महीने की गर्भावस्था। नौवें महीने में आपके शिशु का जन्म नियत तिथि अब लगभग आ ही गई है। जन्म के समय एक औसत शिशु सिर से पैरों की उंगलियों तक इक्यावन सेमी यानी 20.5 इंच से भी अधिक लंबा होता है। उसका वजन भी लगभग 3.3 किलोग्राम होता है, मगर इस चरण में शिशुओं के माप में काफ़ी अलग अलग हो सकता है।